साथियों 21 सदी में आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म विस्वासी युवा ये इसकी पहली शर्त है बहुत जरूरी है ये आत्म विस्वास फिटनेस से बढ़ता है एजुकेशन से बढ़ता है स्कील और उचीत अवसरों से आता है आज सरकार बेश के युवाओं के लिए जरूरी इनी पहलूओं पर काम कर रही हैं और इसके लिए सिस्टम में हमें हर जरूरी रिफॉंस भी किये जा रहे हैं हजारों अटल टिंकरिंग लैब से लेकर के बड़े आधुनिक शिक्सा संसान तक स्कील इंडिया मिसन से लेकर मुद्रा जैसी योजनाओं तक सरकार हर दिशा में प्रयास कर रही है आज फिटनेस और स्पोर्ट को भारत में अबुत्पुर्व प्रात्विक्ता दी जा रही है फिट इंडिया भ्यान और खेलों इंडिया भ्यान देश के गाउं गाउं में बहतर फिटनेस और बहतर टैलेंट को प्रोशाइट कर रहा है फिट इंडिया भ्यान और योग को प्रोशान देने के लिए तो एंसीसी में भी विशेश कारकम चलते हैं नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशी के माध्यम से भारत के एजुकेशन सिश्ट्रिक को भी प्री नर्शरी से लेकर प्रीटरी तक स्टूडेंट सेंट्रिक बनाय जा रहा है अपने बच्चों को युवा सांत्यों को अनावश्यक दबाव से मुक्त करके उसकी अपनी इच्छां अपनी रूची के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए माहोल बनाया जा रहा है खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक हर स्टर पर युवा टैलेंट के लिए हमें वयम राष्ट जागरयाम इस वैदिक आहमान को 21 सदी की युवा उर्जा का उद्गोश बढाना है हमें इदम राष्टा है इदम नममा यानि यह जीमन राष्ट को समर्पित है इस भावना को आत्मसात कर रहा है हमें राष्ट हिताय राष्ट सुखायच का संकल्प ल और सर्वभूत हितेरता यानि सबका साथ सबका विकाद सबका विश्वात के मंत्र के साथ हमें आगे बढ़ना है अगर हम इन मंत्रों को अपने जीवन में उतारेंगे तो आत्मनिर्भर भारत के संकल्प की सिद्धी में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा